नमस्कार, मैं Hanuman Poonia और आप देख रहे हैं Aapni News. पंचायती चुनाव की सरगर्मियां तेज हो चुकी है और ऐसे में Aapni News की तरफ से हम गांव-गांव में जाकर जो सरपंच प्रत्याशी हैं उनसे बात कर रहे हैं, उनसे उनका एजेंडा क्लियर करवा रहे हैं। जो वोटर हैं वो उनको वोट क्यों दे वो हम क्लियर करवा रहे हैं। तो इन सब सवालों के जवाब के लिए आज हमारी टीम पहुंची है रामपुरा ढिल्लों में और यहाँ पर पिछली बार चुनाव मैदान में थे प्रदीप ढिल्लों, एक बार फिर वो चुनाव मैदान में है। पिछली बार वो बत्तीस वोटों से हार गए थे, तो ऐसे में उनकी हार के क्या कारण थे, अब इन्होंने पाँच साल में ऐसे क्या काम किए हैं कि जिसकी वजह से ग्रामीण वोट देंगे और अगर इनको ग्रामीण विजेता बना देते हैं यानी कि गांव का मुखिया बना देते हैं तो वो गांव के अंदर क्या कुछ काम करेंगे। इन सभी सवालों के जवाब इनसे हम लेने का प्रयास करते हैं। प्रदीप जी, सबसे पहले तो आपका Aapni News में स्वागत है।
नमस्कार।
प्रदीप जी, सबसे पहला सवाल ये हमारा यह है कि पिछली बार आप महज बत्तीस वोटों से हार गए थे, क्या ऐसी कमियां रही थी जिसकी वजह से आप हारे थे?
हाँ जी। एक तो जी मेरे पास संगठन नहीं था, मैंने शुरुआत की थी थोड़े घने वोटों से।
अच्छा। हम्म।
फिर दूसरी बात है, एक टाइम बहुत लंबा हो गया था, तो टाइम के कारण भी नुकसान ज़्यादा हुआ था।
हम्म।
और पहले मैं मेरा परिवार खुद का राजनीति में नहीं था।
अच्छा, पहली बार मतलब मैदान में उतरे।
पहले हाँ, मेरा परिवार पहली बार मैदान में उतरा था।
ठीक है।
तो ये दो तीन बातें हैं।
अच्छा, तो अब पिछले पाँच साल के अंदर जो है आपने ऐसे क्या कुछ काम किए हैं जिसकी वजह से अब की बार आपको लग रहा है कि माहौल जो आपके पक्ष में होगा और आपकी जीत दर्ज हो जाएगी?
तो जो भाई किसी में दुख था उसके साथ रहे हैं, कोई भी काम पड़ा उसके साथ गए हैं।
हम्म।
गांव में कोई साझा काम है तो उसमें भी सहयोग किया है।
हम्म।
और लगभग जनता की सहानुभूति भी है मेरे साथ। भी पिछली बार मैं बत्ती वोटों में हारा था, उससे भी लोगों के बड़ा मन में सहानुभूति है मेरे प्रति, वो फुल सहयोग करेंगे मेरे को।
हम्म। हम्म। मौके का जो सरपंच है वो अगर चुनाव मैदान में आते हैं या फिर वो किसी का फेवर करते हैं तो उनका क्या कुछ माहौल है? पिछले पाँच साल में क्या कुछ कितने का काम करवाए हैं गांव के पक्ष में?
गांव तो गांव में काम तो ठीक ही करवाई है, और बाकी वो गरीबों के दिन रह गए हैं और वगैरह वगैरह वो नहीं चली हैं।
अच्छा।
हाँ, उससे गरीब नाराज़ है।
अच्छा, तो क्या है वो चुनाव मैदान में उतर सकते हैं क्या? कुछ अभी चर्चा का जो एक माहौल बना हुआ है उसमें?
नहीं जी, वो नहीं उतरेंगे।
अच्छा।
हाँ,
अच्छा, एक अभी जो चुनाव मैदान के अंदर रविल सिंह है, वो चुनाव मैदान में एक चर्चा बनी हुई है, उनका क्या कुछ माहौल आप मानते हैं?
वो उनका माहौल जी जैसे मैं था पिछली बार, सेम वही माहौल है उनका।
अच्छा।
वो पिछली बार मैंने भी किसी से कोई राय नहीं की थी, मेरे पास संगठन नहीं था, मैं भी ऐसे चुनाव में कूद गया था।
अच्छा।
वो वहाँ वो भी अब की बार किसी से चर्चा नहीं की, ना गांव से पहुंचा किसी से, ना और अपने आप ऑटोमेटिक खड़ा हो गया।
अच्छा, वो भी ऐसे ही है। हम्म। अच्छा, ठीक है, उसकी वजह से दिक्कत आई।
संगठन नहीं है साथ में, तो गांव के हाँ वो गांव की राय लेके खड़ा नहीं हुआ है। मेरे पास अब की बार संगठन है, गांव की राय ली है, पता करके फिर मैंने ये चुनाव का फैसला लिया है।
आपके गांव के अंदर लगभग सत्ताईस सौ के लगभग वोट हैं, बारह वार्ड हैं, तो इनके अंदर क्या कुछ ऐसी क्या समस्याएं हैं जो आप प्रायोरिटी पे पूरा करवाना चाहोगे जब आपको सरपंच बना देते हैं तो?
समस्या तो है जी, गलियों में कोई गली पक्की नहीं है, नालियाँ नहीं है, वो सब होंगे काम तो करवानी है वो तो।
अच्छा।
हाँ, और तो कोई बाकी वैसे काम है, कोई छोटे मोटे रहे हैं जी, कई गलियाँ रहेगी जी कच्ची पड़ी है अभी, वो करवानी है तो वो करवाएंगे बनेंगे तो।
अपने एरिया के अंदर नशे की प्रवृत्ति काफ़ी बढ़ी हुई है और अभी अपने नज़दीक की गांव के अंदर भी इस तरह का एक घटनाक्रम हुआ था कुम्हारिया गांव के अंदर कि नशे की वजह से मर्डर तक होने लगे हैं। इसके प्रति आप किस तरह से अगर आपको मुखिया बना देते हैं तो आपके गांव के अंदर नशा ना बढ़े इसके लिए क्या प्रयास करोगे?
इसके लिए आपको पाँच सात आदमियों की कमेटी बना के गाँव में इकट्ठा करके बैन लगाएंगे।
अच्छा।
हाँ, जो उसकी उतना कोशिश करेंगे।
खेलों से एक नशे को दूर किया जा सकता है, तो खेलों को बढ़ावा देने के लिए आप क्या कुछ काम करोगे युवाओं के लिए?
देखो जी, सरकार की जो भी स्कीम आई वो लाना चाहेंगे, बाकी खेल का ग्राउंड नहीं है, ग्राउंड बनवाने की कोशिश करेंगे गांव में। खेल के क्रिकेट का, कबड्डी का कोई भी ग्राउंड नहीं है। वो पहले ग्राउंड था तो वो चलो वो चला गया वो अपने प्लाटों में, जो प्लाट दी थी हरिजनों को पहले काट के, अभी नया ग्राउंड अपने गांव में आना है, वो लेके आएंगे।
प्रतियोगिता भी काफ़ी कई गांव में काफ़ी प्रतियोगिता भी होती है युवाओं के लिए, तो उसको लेकर आप क्या कुछ करोगे?
उनका शौक करेंगे जी, जो अपने गांव के प्लेयर होंगे खेलेंगे उनके लिए फुल शौक है अपनी तरफ से, और जो अपना पंचायती शौक होगा उससे अलग करेंगे खुद से भी।
पल्ले से भी अगर लगाने पड़े तो।
हाँ हाँ, पल्ले से शौक करेंगे उनका और करते रहेंगे जी उनका शौक।
अच्छा।
हाँ जी, पर अभी तो प्रतियोगिता अपने गांव में ग्राउंड ही नहीं है, होती नहीं है, एक कबड्डी की हुई है और क्रिकेट की वगैरह वगैरह नहीं होती है, तो आगे ग्राउंड जाएंगे, ग्राउंड बनने के बाद करवाएंगे जी।
अच्छा, चुनाव के दौरान नशे के विशेष तौर पर जो शराब है उसकी सप्लाई काफ़ी ज़्यादा हो जाती है और लगभग हर एक पंचायती चुनाव के अंदर हर एक गांव के अंदर ऐसा होता है। इसको रोकने के लिए आप अपने तरफ से क्या प्रयास करेंगे?
देखो जी, अब की बार है सभी ने यही मन बना रखा है, शराब कोई नहीं पिलाएगा किसी को।
अच्छा।
हाँ जी, अपने तो संगठन ने ये बोल रखा है अभी शराब नहीं पिलानी है किसी को, शराब पिलाने से नुकसान होता है। पिछली बार भी एक दो बंदों के दिक्कत आई थी, दोनों तरफ से तीनों तरफ से ले लेते हैं पीने, जिसको शराब पीनी है उसको तो पता ही नहीं कितनी की पीनी है, वो ज़्यादा पी के उसको नुकसान ही होता है।
हम्म, हम्म, मतलब आप इसमें और जो यहाँ पर आपके जो प्रत्याशी हैं जो आसपास के और गांव के हैं उनको आप क्या संदेश देना चाहोगे इस चुनाव में वो शराब को रोकने के लिए किस तरह से प्रयास करें?
देखो जी, जो अपने आप है या अपने सहयोगी है जितने भी संगठन के, उनसे राय लें और सामने जो प्रत्याशी खड़े हैं उससे भी बोल दी भी शराब अपने को नहीं देनी है।
हम्म।
हम्म, हाँ हाँ, शराब बंद कर दीजिए।
दोनों तरफ से टाई अप कर लें। हम्म,
बाकी जो हरी बीमारी का कोई शौक है वो दो,
हम्म।
उसमें थोड़ा बहुत शौक देने में क्या बात है।
मतलब शराब पर रोक लगाने का आपका पूरा प्रयास रहेगा?
हाँ जी, पूरा प्रयास रहेगा जी।
तो चलिए, ये प्रदीप ढिल्लों हैं और रामपुरा ढिल्लों से, और विशेष तौर पर इन्होंने जो फोकस किया है वो इस बात पे किया है कि पिछली बार हालांकि ये स्वीकार कर रहे हैं कि चुनाव में शराब की सप्लाई हुई थी, लेकिन इस बार इन्होंने पूरा मन बना लिया है और इनके साथ जो संगठन जुड़ा हुआ है, जो लोग जुड़े हुए हैं, उन्होंने भी सामूहिक रूप से ये कहा है कि हमें शराब की सप्लाई नहीं करनी है। Aapni News के माध्यम से भी हम अपील करते हैं कि इस चुनाव के अंदर आपको गांव-गांव के अंदर जो घर-घर में सप्लाई की जाती है शराब की, उसके बजाय अगर आप उन जो गरीब हैं कोई तो उनकी आर्थिक मदद और तरीके से कर दीजिए, लेकिन शराब को अगर आप उनके घर तक पहुंचाते हैं, सप्लाई करते हैं, तो इससे ना केवल उस घर का नुकसान होता है बल्कि समाज के अंदर भी उससे गलत इफेक्ट पड़ता है। इसलिए हम भी अपील आपसे करते हैं कि इस तरह के सप्लाई को आप बंद करें। और वहीं अब इस मामले के अंदर अब इन्होंने प्रदीप ढिल्लों ने जो अपना दावा पेश किया है उससे कितना सरोकार समझते हैं, क्या वाकई में इन्होंने जैसा दावा किया है उसके मुताबिक गांव के वोटर इनको समर्थन देंगे या नहीं, ये आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। Aapni News के लिए कैमरामैन सतवीर के साथ Hanuman Poonia.
अगर आप परेशान हैं अपने घर और ऑफिस में आई सीलन से और चाहते हैं अपने ऑफिस को अच्छे से सजाना, तो हमसे कांटेक्ट कीजिए। हम सजाएंगे आपके घर को थ्री डी वॉलपेपर से। जी हाँ, और आपको दिलाएंगे हमेशा के लिए सीलन और पपड़ी से छुटकारा। तो उठाइए अपना फ़ोन और हमें डायल कीजिए। नीचे दिए गए।